Students welcome to my YouTube channel. ये question pair of linear equation two variable से है। क्वेश्चन है हमें पी और क्यू की वैल्यू फाइंड करनी है, जो आप इक्वेशंस देख रहे हैं फर्स्ट इक्वेशन और सेकंड इक्वेशन। इसमें ये जो अननोन पी एंड क्यू हैं इनकी हमें वैल्यूज फाइंड करनी है। कंडीशन है कि equation has infinite number of solutions. ये हमारे पास कंडीशन है जिसकी हेल्प से हम इस क्वेश्चन को, इस क्वेश्चन में पी और क्यू की वैल्यू फाइंड करेंगे। तो ये मैंने स्टैंडर्ड फॉर्म लिखी है। जो स्टैंडर्ड फॉर्म होती है वो होती है a one x plus b one y equals to c one, जो फर्स्ट इक्वेशन के लिए। सेकेंड इक्वेशन के लिए a two x plus b two y equal to c two, ये सेकेंड के लिए है। तो अब हम कंपेयर करें, अगर हम कॉफिशिएंट्स को कंपेयर करें तो ए वन टू के बराबर है, बी वन थ्री के बराबर है, c one seven, a two equals to p plus q, b two equals to two p minus q and c two equals to twenty one. अब जो कंडीशन हमें दी है इनफाइनाइट नंबर ऑफ सॉल्यूशंस के लिए, तो इसके लिए कंडीशन होती है कि ratio of these coefficients a one upon a two equals to b one upon b two equals to c one upon c two, ये तीनों जो है इनफाइनाइट सोल्यूशन के लिए ये जो रेशो ऑफ कॉफिशिएंट्स है वो इक्वल होती है। अब हम ये वैल्यू सब्स्टिट्यूट करेंगे यहाँ पे, तो ये मेरे पास आएगा two over p plus q equals to three over two p minus q equal to seven over twenty one. Seven over twenty one को अगर काट दें तो ये बनेगा वन बाई थ्री। तो इसको मैं वन बाई थ्री लिख लेता हूँ ताकि कैलकुलेशन मेरी ईजी हो जाएगी। तो इसको मैं इसके बराबर लिखूंगा जो आगे वैल्यूज में सब्स्टिट्यूट करूँगा या यूज़ करूँगा आगे। अब मैं यहाँ से P और Q की वैल्यू फाइंड करने की कोशिश करूँगा, तो मैं पहले ही कंपेयर करूँगा इन दो को, क्योंकि इक्वालिटी है तो मैं कंपैरिजन कर सकता हूँ। तो ये बनेगा two over p plus q equals to one by three. तो यहाँ से मेरे पास जो वैल्यू आएगी p plus q की जो वैल्यू आई वो क्रॉस मल्टीप्लाई करके सिक्स आ गई। सेकेंड केस में मैं सेकंड और थर्ड टर्म जो रेशो है इनको कंपेयर करूँगा, three over two p minus q equals to one by three. तो यहाँ से बनेगी two p minus q equals to nine cross multiply करके। ये मेरे पास दो इक्वेशंस और बन गई। अब अगर देखें तो इसमें हमारे पास पी क्यू और यहाँ पे क्यू और क्यू दोनों के कोएफिशिएंट सेम है और इनके साइन भी अपोजिट हैं, तो इन दोनों को मैं एलिमिनेशन मेथड से सॉल्व कर लेता हूँ। तो मेरे पास क्या होगा, पी यहाँ से मेरे पास आ जाएगा नाइन। तो जब मैं दोनों को ऐड करूँगा इन इक्वेशन तो क्यू से क्यू कट गया, तो थ्री पी जो है इक्वल्स टू फिफ्टीन हो गया। इसका मतलब पी मेरे पास आ गया, पी हो गया फाइव। अब ये पी फाइव में इस इक्वेशन में किसी भी इक्वेशन में आप सब्स्टिट्यूट कर सकते हो, मैं यहाँ पे कर लेता हूँ। तो ये बन जाएगा five plus q equal to six और क्यू की वैल्यू जो है वो आ गई सिक्स माइनस फाइव वन। तो जो पी मेरे पास आया वो वन है, यहाँ क्यू सॉरी क्यू जो है वो मेरे पास वन है और पी जो है वो मेरे पास फाइव है। तो ये वैल्यूज़ हैं पी एंड क्यू की। Thank you.